Hello and welcome to Sports Yaari IPL special, आपका फिर से स्वागत है और एक और टीम के साथ आपके साथ जुड़े हैं। और जो ये टीम है ये आपकी, हमारी और मेरी पर्सनली फेवरेट टीम है। टीम का नाम है राजस्थान रॉयल्स। महेंद्र सिंह धोनी आपको दिख रहे होंगे भाई, छुप छुप के देख रहे हैं, क्योंकि पहली बारी जब ये टीम आईपीएल में उतरी थी तो महेंद्र सिंह धोनी की टीम यानी कि चेन्नई सुपर किंग्स को हराकर चैंपियन बनी। लेकिन उसके बाद इंतजार लंबा रहा, पिछले सीजन में करीब जरूर आए, फाइनल खेला, लेकिन सफलता नहीं मिली। अब इस सीजन क्या वो सफलता मिलेगी, क्या वो जिसे हम कहते हैं कि टीम में वो दमखम नजर आ रहा है या नहीं, यूनिट पूरी की पूरी बात करेंगे, क्या कुछ इन्हें जरूरत है, क्या कुछ सीखा या नहीं सीखा, इस पर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि खिलाड़ी जो रिलीज किए गए हैं और खिलाड़ी जो रिटेन किए गए हैं। तस्वीर आपको पीछे दिख रही है जिसमें लिखा है, राजस्थान रॉयल्स ने ट्वीट करी थी रिटेन्ड, तो ये है रिटेन्ड खिलाड़ी। और अब एक एक करके बात करते हैं रिलीज्ड प्लेयर्स, रिटेन्ड प्लेयर्स, क्या कुछ है राजस्थान रॉयल्स के पास। अब रिलीज की लिस्ट में आपको दिखेंगे अनुनय सिंह, आई थिंक इनसे मुझे बहुत ज़्यादा कुछ उसमें नहीं हुआ, लेकिन कॉर्बिन बॉश ये बड़ा अच्छा परफॉर्म कर रहे थे, इनको भी रिलीज कर दिया। डैरिल मिचेल शायद शायद उस तरीके से इस्तेमाल नहीं हो रहा था। जेम्स नीशम, मैं पर्सनली चाहता था कि ये खेलें टीम में, अभी भी इनको नहीं रखा गया है। लाइनअप में भी मेरे ख्याल से शायद एक ही मुकाबला दिया गया था। करुण नायर आई थिंक ठीक है डिसीजन, उतना ज़्यादा मुझे नहीं अखरता ये। नेथन कूल्टर नायल भी ठीक है। फैंडर डसन को भी शायद इनको रखना चाहिए था। शुभम गढ़वाल को अपॉर्चुनिटी नहीं मिली, आप एक तरीके से कह सकते हैं होम ग्राउंड टैलेंट, अकेले खिलाड़ी थे जो राजस्थान रॉयल्स से थे, एक अच्छे हिटर भी हैं, सिक्स हिटर हैं, बॉल से भी एक हैंडी ऑप्शन हो सकते थे। और जो चीज़ लैक करती है कभी-कभी राजस्थान रॉयल्स की छठे सातवें नंबर पर ऐसा कोई बल्लेबाज, तो वो भी यहाँ पर छोड़ा। आप देखते हैं ऑक्शन में क्या वापस लेते हैं। और तेजस बरोका, इनको भी छोड़ दिया गया है। अब राजस्थान रॉयल्स के रिटेन खिलाड़ियों में संजू सैमसन ऑब्वियसली आप सभी को पता है कप्तान है, यशस्वी जायसवाल और जॉस बटलर आपको पता है ओपनिंग पेयर के रूप में है। शिमरन हेटमायर, देवदत्त पडिक्कल पर बड़ा सस्पेंस था, अभी रखे गए हैं, बट समहाउ इस लाइनअप में शायद वो बैलेंस के लिहाज से उस तरीके से उतना फिट नहीं बैठते हैं ये, क्योंकि इनको नंबर चार पर खिलाया जाता है, उस तरीके से कॉम्बिनेशन में शायद बैलेंस वाइज थोड़ा सा लैक करते हैं, जो ऑप्शन जो है नंबर चार पर उनको प्रोवाइड करने चाहिए। फिर ध्रुव जुरेल एक रिजर्व विकेट कीपर, रियान पराग का अभी हालिया फॉर्म अच्छा भी रहा था और उनको रखा गया। अब देखना ही होगा कि रियान पराग को ग्यारह में अगर ये खिलाते हैं तो किस पोजीशन पर खिलाते हैं। बार बार हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं कि इनको अगर खिलाना ही है राजस्थान रॉयल्स को तो शायद थोड़ा ऊपर खिलाना चाहिए, लेकिन वहां पर जगह उनकी उस तरीके से नहीं बनती। जो चार नंबर हम देवदत्त पडिक्कल की बात करें, क्या रियान पराग वहां पर खेल सकते हैं, एक बॉलिंग ऑप्शन भी हो जाएंगे। अब इस टीम की एक प्रॉब्लम जो सबसे बड़ी है, जो अभी भी एड्रेस नहीं की गई है, अभी आपको इस लाइनअप में चार ओवरसीज दिख रहे हैं और चारों ओवरसीज ऐसे हैं शायद जो फीचर करते हुए दिखेंगे आपको। ट्रेंट बोल्ट, ओबिड बैकॉय, साथ ही साथ आपके जैसे हमने बताया कि जॉस बटलर और शिमरन हेटमायर। तो चार ओवरसीज आपको और चाहिए। बजट आपका सिर्फ तेरह दशमलव दो करोड़ है, तो दैट मीन्स आप जो भी जो जिसे कहते हैं कि जो डिमांड जिनकी होगी बहुत ज़्यादा, जो ऑलराउंडर्स की बात करें, Sam Curran, Ben Stokes available रखते हैं अपने आप को, तो वो साथ ही साथ कैमरन ग्रीन या कोई भी तगड़ा विकल्प, उसके लिए शायद आपका पर्स अलाउ नहीं करेगा। तो वही आखिरी वक्त की तरह लास्ट मोमेंट पर आप मेकशिफ्ट अरेंजमेंट्स करोगे, शायद कॉर्बिन बॉश के पास वापस जाएं, ये उनको रखें अपने पास, क्योंकि बारबाडोस में भी इनकी टीम में है। जिमी नीशम पर हो सकता है कॉल लें, बट अभी भी फिर इनको प्लेइंग इलेवन में लाना मुश्किल हो रहा है। जो क्या बढ़ाता है टेंशन, टेंशन वो है कि प्रसिद्ध कृष्णा जो इनके फास्ट बॉलर हैं, ट्रेंट बोल्ट जो इनके फास्ट बॉलर हैं, ओबिड मैकॉय जो इनके फास्ट बॉलर हैं, नवदीप सैनी जो इनके फास्ट बॉलर हैं, और कुलदीप सेन और कुलदीप यादव भी ऐड कर लें आप, तो ये सारे के सारे फास्ट बॉलिंग ऑप्शंस में आप बैट से कुछ भी रिलाई नहीं कर पाते हो। और इन सब में से अगर आप शायद करोगे भी तो नवदीप सैनी से थोड़ी बहुत उम्मीदें कर लोगे उस तरीके से, बाकी मतलब खेल लेते हैं बल्ले से, लेकिन वो भरोसा नहीं है जो शायद आप चाहते हो। तो यहाँ पर ये टीम लैग करते हैं कि सात नंबर के बाद तुरंत आपको लगता है कुछ है ही नहीं। रविचंद्रन अश्विन की बैटिंग थोड़ा बहुत अब भरोसा दे देगी और ज़्यादा। युजवेंद्र चहल, दोनों स्पिनर्स खेलते हैं लाइनअप में, तो इनका जो प्रॉब्लम पिछले साल में था कि भाई छह नंबर तक की बैटिंग होती थी, सातवें पर अश्विन होते थे और फिर उसके बाद बिल्कुल बैटिंग उस तरीके की नहीं रहती थी। तो ये एक प्रॉब्लम है। साथ ही साथ केसी करियप्पा को भी रखा हुआ है। तो टीम ने समहाउ जो इनके पास रिसोर्सेज थे, अब इन्होंने ऑब्वियसली बेन स्टोक्स से भी बात कर रखी होगी और जो भी डिस्कस किया होगा, सरप्राइजिंगली इन्होंने फिर भी बजट अपना जो है अलाउ नहीं किया उस तरीके से। तो ये सारी चीज़ें देखनी पड़ेंगी कि भाई राजस्थान ऑक्शन में क्या कुछ करता है। बजट कम है, एक तरीके से कह सकते हैं कि भाई कि कम पैसों में किस तरीके से अपनी टीम सजाते हैं, क्योंकि जो विकल्प इनको चाहिए वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल्स हैं और उस तरीके की जो जिसे हम कहते हैं ना कि जो ऑक्शन की जो मार्केट रहेगी वो डिमांड में बड़ी ज़्यादा रहेगी। जैसे हम बात करें कि शायद बॉलिंग ऑलराउंडर्स या फिर फिनिशर्स की बात कर लें, अभी जो लाइनअप दिखा है उसमें आपको कॉम्बिनेशन शायद ये नजर आता है कि बटलर और यशस्वी जायसवाल ओपन कर लेंगे, संजू सैमसन तीन नंबर पर होंगे, चार नंबर पर देवदत्त पडिक्कल नहीं तो रियान पराग, जिस तरीके से भी आप देखते हैं। फिर पांच नंबर पर शिमरन हेटमायर, फिर छह नंबर पर या तो इन्होंने रियान खिलाए थे या कोई और खिलाड़ी होगा, फिर सात पर अभी लगता है कि इस लाइनअप से अश्विन होंगे और फिर आपके गेंदबाज रहेंगे जिसमें युजवेंद्र चहल, ट्रेंट बोल्ट, कुलदीप सेन जिस तरीके से भरोसा दिखा और प्रसिद्ध कृष्णा। तो टीम पिछले बार जैसी ही समहाउ सिमिलर नजर आ रही है और पिछली बार भी प्रॉब्लम ये थी कि बैटिंग डेप्थ का एक इशू हो जाता था आखिर में, फिर ये होता था कि फिनिशर के रूप में आप थोड़ा सा बहुत ज़्यादा यही उम्मीद करते थे कि जॉस बटलर डीप खेल जाएं या शिमरन हेटमायर खेल रहे हैं तो वो खेल जाएं पूरा, संजू सैमसन कभी खेल रहे हैं तो वो पूरा खेल जाएं। तो बैलेंस को अभी भी फिगर आउट नहीं कर पाई है। अब ऑक्शन में देखते हैं क्या स्ट्रेटेजी के साथ उतरती है और क्या अपने इश्यूज को एड्रेस कर पाती है। पिछली बारी टाइप की ही टीम लग रही है और ऐसा ही अगर ऑक्शन में काम होता है तो फिर से चैंपियनशिप निकालना जो है वो मुश्किल हो जाएगा इस टीम के लिए, जो कि मेरी तो पर्सनली फेवरेट है और मैं चाहता हूँ कि भाई जल्द से जल्द ट्रॉफी भी उठाए, क्योंकि इंतजार इनका भी बड़ा लंबा हो चुका है। तो ये था राजस्थान रॉयल्स का पूरा का पूरा किस तरीके से क्या कुछ उन्होंने किया है रिटेंशन के वक्त पर। आप लोग भी अपना फीडबैक दें, आपको कैसा लग रहा है कि राजस्थान क्या कुछ बेहतर कर सकती थी और किन खिलाड़ियों के लिए इनको जाना चाहिए। जैसे ऑप्शंस अभी भी बहुत सारे ऑलराउंड ऑप्शंस हैं जो रहेंगे, चाहे वो ओवरसीज़ भी हैं चाहे वो इंडियन भी हैं, बट अगर आप ओवरसीज़ के पास जाओगे तो शायद जो राजस्थान रॉयल्स की लाइनअप है, जो उनकी प्रायोरिटी है, उन चार में फीचर करना मुश्किल होगा।
जेसन होल्डर अगेन एक खिलाड़ी ऐसे रहेंगे कि जिनके पीछे शायद जाएं, बारबाडोस रॉयल्स वाला भी कनेक्शन है और यहाँ पर एक यूटिलिटी प्लेयर वो रहेंगे। बट फिर आपको ये होगा कि जो चार नाम हमने बताए, जॉस बटलर को आप बाहर नहीं बिठाओगे बिल्कुल भी, ट्रेंट बोल्ट को आप बाहर नहीं बिठाओगे, शिमरन हेटमायर की फॉर्म जरूर डिपेंड करेगी कैसी लगी हुई है, फिर ओबिड मैकॉय जो आपने डेथ में और उस तरीके के ऑप्शन अपने देखे उनको भी आप शायद बाहर ना बिठाओ। तो खिलाओगे किसकी जगह पर? इंडियन डोमेस्टिक टैलेंट्स पर बैंक करना पड़ेगा और उसमें इंपॉर्टेंट हो जाती है स्काउटिंग, जिस चीज़ के लिए आई थिंक RAJASTHAN रॉयल्स जानी जाती थी, जो शुरुआती सीजन्स में हमने देखा था, to unearth the new talents. अगर वो राजस्थान रॉयल्स इस बारे भी काम कर दे, क्योंकि डोमेस्टिक में हम लगातार कवरेज कर रहे हैं और ऐसे खिलाड़ी अवेलेबल हैं जो ये काम कर सकते हैं, तो फिर राजस्थान रॉयल्स का भला होगा, वरना पिछले बारी वाली प्रॉब्लम हो जाएगी कि रिलायंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, आप चुनिंदा खिलाड़ियों पर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट रहोगे मैचेस जीतने के लिए, बाकी थोड़ा सा आपको लगेगा कि समहाउ थोड़ा बहुत भी कर दें तो उतना हमारे लिए काफ़ी रहेगा। तो ये थी पूरी की पूरी अपडेट। अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक भी करें वीडियो, सब्सक्राइब भी करें चैनल को, शेयर भी कर दें अपने दोस्तों के साथ, उन तक भी पहुंचाएं कि क्या कुछ चल रहा है आईपीएल में और आने वाले सीजन में क्या कुछ देखने को मिल सकता है। सारी टीम्स के ऐसे अलग अलग छोटे छोटे वीडियोज़ भी हैं, Sports Yaari dot com website पर भी सारी इन्फॉर्मेशन है। CINEMA BEAST को भी सब्सक्राइब कर लें, वहां पर सिनेमा रिलेटेड कंटेंट आपको मिलता है। और Sports Yaari को सोशल मीडिया पर ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक हर जगह जो है फॉलो करें। अभी के लिए मैं लेता हूं इजाजत। जय हिंद, जय भारत।